Hello everyone, आज हम वन एवं वन्य जीव अभ्यारण्य के नेक्स्ट 20 क्वेश्चन करेंगे। इसका पहला क्वेश्चन है, राजस्थान में 50% से ज़्यादा वन क्षेत्र किस श्रेणी में है? आरक्षित वन, सुरक्षित वन, दोनों, कोई नहीं। राजस्थान में 50% से ज़्यादा वन सुरक्षित वन की श्रेणी में है। सुरक्षित वन 53.48% पर फैला हुआ है और आरक्षित वन 38.02% पर फैला हुआ है। तो इसका ऑप्शन है बी करेक्ट, सुरक्षित वन। राजस्थान के वे जिले जिनमें खस नाम की सुगंधित घास प्रचुरता से उगती है, भरतपुर, टोंक, सवाई माधोपुर, उपरोक्त सभी। तो राजस्थान के ये तीन जिले हैं, भरतपुर, टोंक, सवाई माधोपुर, जहां पर खस नाम की सुगंधित घास प्रचुरता से उगती है। तो इसका ऑप्शन है डी करेक्ट। राजस्थान का कुल वन क्षेत्र है 18,408 स्क्वायर किलोमीटर, बारह हज़ार तीन सौ तिरपन point seven five square kilometre, बत्तीस हज़ार चार सौ अट्ठासी square kilometre, all of the above. तो राजस्थान का जो कुल वन क्षेत्र है वो है बत्तीस हज़ार चार सौ अट्ठासी स्क्वायर किलोमीटर। इसका ऑप्शन है सी करेक्ट। कौन सा राजस्थान वानिकी एवं जैव विविधता परियोजना का उद्देश्य नहीं है? वृक्षारोपण, जैव विविधता संरक्षण, बाढ़ नियंत्रण, जल संरक्षण। तो जैव विविधता संरक्षण जो है वो राजस्थान वानिकी एवं जैव विविधता परियोजना का उद्देश्य नहीं है। तो इसका ऑप्शन है बी करेक्ट। राजस्थान का वह जिला जहां उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं, सिरोही, सीकर, चूरू, उदयपुर। तो सिरोही जिले में उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं। तो इसका ऑप्शन है ए करेक्ट। थार का कल्प वृक्ष कहा जाने वाला वृक्ष है खेजड़ी, रोहिड़ा, दोनों, कोई नहीं। तो थार का जो कल्प वृक्ष है वो है खेजड़ी और इसको उन्नीस सौ तिरासी में राज्य वृक्ष का दर्जा दिया गया था। इस वृक्ष को शमी, जाटी, और धोकड़ा भी कहा जाता है। शमी, जाटी और धोकड़ा भी कहा जाता है खेजड़ी वृक्ष को। तो इसका ऑप्शन है ए करेक्ट। राज्य पुष्प जिसे राजस्थान का सागवान कहा जाता है, रोहिड़ा, खेजड़ी दोनों कोई नहीं। तो रोहिड़ा को राजस्थान का सागवान कहा जाता है। इसको उन्नीस सौ तिरासी में राज्य पुष्प की उपाधि दी गई थी और जोधपुर में इसे मारवाड़ टीक कहा जाता है। जोधपुर में इसे मारवाड़ टीक कहा जाता है। तो इसका ऑप्शन है ए करेक्ट, रोहिड़ा। राजस्थान का कौन सा हिस्सा बड़े पैमाने पर वन क्षेत्र से रहित है? पूर्वी, उत्तरी, पश्चिमी, दक्षिणी। तो राजस्थान का जो पश्चिमी हिस्सा है वो वन क्षेत्र से रहित है। इसका ऑप्शन है सी करेक्ट। शुष्क वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? जयपुर, जोधपुर, उदयपुर, कोई नहीं। तो शुष्क वन अनुसंधान संस्थान ए एफ आर आई जोधपुर में स्थित है। इसका ऑप्शन है बी करेक्ट। राज्य का न्यूनतम वन क्षेत्र वाला जिला है जयपुर, चूरू, उदयपुर, चित्तौड़गढ़। तो राज्य का जो न्यूनतम वन क्षेत्र वाला जिला है वो है चूरू और सबसे ज़्यादा है उदयपुर। उड़न गिलहरी के लिए राजस्थान का कौन सा अभ्यारण्य प्रसिद्ध है? सीता माता, केवलादेव घनी पक्षी अभ्यारण्य, रणथंभौर उद्यान, कोई नहीं। तो जो सीता माता अभ्यारण्य है वो उड़न गिलहरी के लिए फेमस है। ये चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़ जिलों में विस्तृत है। ये चौसिंगा और चीतल के लिए भी फेमस है। तो इसका ऑप्शन है ए करेक्ट। ताल छापर अभ्यारण्य राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो ताल छापर अभ्यारण्य जो है वो चूरू जिले में स्थित है। इसका ऑप्शन है सी करेक्ट। एशिया में पक्षियों का सबसे बड़ा प्रजनन क्षेत्र है रणथंभौर नेशनल पार्क, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, सीता माता अभ्यारण्य या फिर कोई नहीं। तो एशिया में पक्षियों का सबसे बड़ा प्रजनन क्षेत्र है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। तो इसका ऑप्शन है बी करेक्ट। राष्ट्रीय घड़ियाल अभ्यारण्य स्थित है चित्तौड़गढ़ में, उदयपुर में, कोटा में, कोई नहीं। तो राष्ट्रीय घड़ियाल अभ्यारण्य जो है वो कोटा में स्थित है। इसका ऑप्शन है सी करेक्ट। भैंसरोडगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? चूरू, चित्तौड़गढ़, सरिस्का, कोई नहीं। तो भैंसरोडगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य जो है वो चित्तौड़गढ़ में स्थित है और ये घड़ियाल के लिए फेमस है। इसका ऑप्शन है बी करेक्ट।
कौन सा अभ्यारण्य विश्व धरोहर घोषित किया गया है? भैंसरोडगढ़, केवलादेव, रणथंभौर नेशनल पार्क, कोई नहीं। तो जो केवलादेव है वो विश्व धरोहर घोषित किया गया है। इसका ऑप्शन है बी करेक्ट। हरे कबूतर राजस्थान के किस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? सरिस्का, केवलादेव, सीता माता अभ्यारण्य या फिर कोई नहीं। हरे कबूतर राजस्थान के सरिस्का अभ्यारण्य में पाए जाते हैं। इसका ऑप्शन है ए करेक्ट। अलवर जिले का वह स्थान जो प्रोजेक्ट टाइगर योजना में सम्मिलित किया गया है? सरिस्का अभ्यारण्य, रणथंभौर नेशनल पार्क, दोनों, कोई नहीं। तो जो सरिस्का अभ्यारण्य जो है वो प्रोजेक्ट टाइगर योजना में सम्मिलित किया गया है और जो सरिस्का अभ्यारण्य है वहाँ पर मयूरों का घनत्व सबसे अधिक है। तो इसका ऑप्शन है ए करेक्ट। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बिल क्लिंटन द्वारा भारत यात्रा के दौरान किस राष्ट्रीय पार्क की यात्रा की गई? सरिस्का अभ्यारण्य, रणथंभौर नेशनल पार्क, सीतामाता अभ्यारण्य, कोई नहीं। तो अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति द्वारा रणथंभौर नेशनल पार्क की यात्रा की गई थी। तो इसका ऑप्शन है बी करेक्ट। रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? बूंदी, अलवर, चूरू, कोई नहीं। तो रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य है वो बूंदी जिले में स्थित है। इसका ऑप्शन है A correct. Thank you very much for watching this lecture. और अगले लेक्चर में हम इसके थोड़े से और क्वेश्चन करेंगे। Thank you very much.